आज बहुत ही टेस्टी मिठाई बनाएंगे जिसका नाम है Mysore pak. साउथ इंडिया में ये बहुत ही फेमस है, ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, मुंह में डालते ही पूरा घुल जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज इस रेसिपी को घर में बहुत ही इजी तरीके से बनाते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए एक पैन गरम कर लेंगे और फिर उसमें ऐड कर देंगे आधा कप बेसन। तो मैंने अपनी ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पर आधा कप बेसन लिया है, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से क्वांटिटी डबल करते जाएं। तो इसे अभी अच्छे से भूनना है, पर इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है। बस इसमें से हल्का भीनी भीनी खुशबू आने लगे तब तक हमें बेसन को भूनना है लो फ्लेम पर। पर ध्यान रखिएगा इसका कलर हमें बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो अच्छे से भून गए हैं, तो अब इसे निकाल के रख देंगे। तो ये काफ़ी ठंडा हो गए हैं और ये ठंडा होने के बाद इसमें ऐड कर देंगे घी। तो घी को मेल्ट करके ही डालें। तो मैंने यहाँ पर एक तिहाई कप घी डाला है। आपके पास अगर घी ना हो तो आप इसे तेल में भी बना सकते हो, पर ऑथेंटिक ये घी में ही बनते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए इसमें जितने भी लम्फ बनेंगे उसे ब्रेक कर लेंगे। अगर ये चम्मच से नहीं हो रहा हो तो छन्नी में से इसे छान ले तो ये एकदम स्मूथ बन के तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह से मैं इसे एकदम स्मूथ बनाकर तैयार कर लूँगी। ये देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्प नहीं है। तो अभी इसे साइड में रख देंगे। फिर उसी कढ़ाई में चाशनी बनाएंगे, तो उसके लिए चीनी डाल देंगे एक कप और इसमें पानी जाएगी आधा कप। ध्यान रखिएगा कि जितना हमें बेसन लेना है उससे डबल हमें चीनी की पोर्शन की ज़रूरत होती है। यहाँ पर ये थोड़ा सा मीठा बनते हैं, मतलब कुछ मिठाई में हम चीनी एडजस्ट कर सकते हैं कम या ज़्यादा, पर ये एकदम परफेक्ट रेशियो है, यही आपको डालना है। तो चीनी मेल्ट होते उसमें ऐड कर देंगे फूड कलर। यहाँ पर मैंने सैफरन फूड कलर डाला है, दो तीन ड्रॉप्स काफ़ी है, उससे ज़्यादा ना डालें क्योंकि बेसन का कलर जो है वो एक थोड़ा सा फीका फीका होते हैं, तो उसको एकदम वाइब्रेंट कलर देने के लिए यहाँ पर फूड कलर डालने की ज़रूरत है जो हलवाई लोग डालते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये काफ़ी ज़्यादा बन गए हैं, एकदम आधा पोर्शन तक हो गए हैं। तब इसमें ऐड कर देंगे बेसन जो कि हमने घी के साथ डिज़ोल्व करके रखा है। पर अगर आप घी नहीं डालना चाहते हो तो इस स्टेज में आप तेल भी ऐड कर सकते हो। तो अभी हमें बेसन को पकाना है इसके अंदर। तो इसके लिए गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए हमें इसको अच्छे से पकाना है। अभी इसे हमें भूनना नहीं है, भुनाई का काम पहले ही हो गया है, तो अभी हमें चाशनी के अंदर इसे पकाना है। तो आप नोटिस करोगे कि जितना टाइम जाएगी तो ये चाशनी फूल के इस तरह से बबल्स आने लगेंगे इसमें और कलर में भी काफ़ी चेंजेस होने लगेंगे। तो इसे हमें और ज़्यादा पकाना है, इस स्टेज में इसे हम नहीं छोड़ सकते हैं।
जल्दबाजी ना करें, जल्दबाजी में गैस का फ्लेम हाई ना करें, धीरे धीरे करते हुए हमें इसको पकाना है, तभी इसका स्वाद आते हैं। और आप देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो चुके हैं। तो ये देखिए बीच में हम इस तरह से जगह बना सकते हैं, इसे मिलने में थोड़ा टाइम लग रहे हैं, पर इसे और ज़्यादा हमें पकाना है। तो कलर इसका काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाते हैं इस स्टेज में। देखिए फिर इस स्टेज में आते ही इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा और घी। यहाँ पर मैंने एक तिहाई कप घी लिया है और ये जो रेसिपी है ना, ये पूरा घी और चाशनी से ही बनते हैं, पर बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इसे अभी हमें मिक्स करना है घी के साथ, अभी हमें इसको भूनना है। भूनते भूनते इसे काफ़ी हमें सुखाना है। पर जब आप ये मिठाई बन जाते हैं ना, तब आप ना इसमें घी पाओगे ना इसमें तेल, कुछ भी नहीं मिलेगा आपको, पूरा डिज़ोल्व हो जाते हैं ये। तो अभी इसे पकाते हुए देखिए इस स्टेज में जब ये आए एकदम फ्रॉथी बनने लगे और इसके बीच में आप जगह बना सकते हो, मिलने में काफ़ी टाइम लग रहे हो, तब इस स्टेज में आपको गैस का फ्लेम ऑफ करना है, क्योंकि इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, नहीं तो ये चीनी जो है वापस से क्रिस्टलाइज होने लगेंगे। तो गैस का फ्लेम अभी ऑफ कर देंगे और फिर इसे सेट करने की प्रोसेस में चलते हैं, पर इसे ठंडा नहीं होने देना है। तो सेट करने के लिए एक मोल्ड लेंगे और उसमें घी से ग्रीस कर लेंगे और फिर जो गरम-गरम है हमारा बेसन का जो मिक्सचर है गरम-गरम, उसे एकदम डाल देंगे। इसे ठंडा बिल्कुल भी ना करें, ठंडा होने के बाद ये आप सेट नहीं कर पाओगे, इसे आपको गरम-गरम ही उतारना है इसमें। तो इस तरह से इसे खुरदते हुए जितना भी है सब कुछ इसमें डाल देंगे। घी अगर आप कम करना चाहते हो तो कम कर सकते हो, पर घी ज़्यादा डालने से क्या होता है, इसके अंदर की तरफ वो होल वाला, वो जाली वाला जो बनते हैं ना, वैसे बनते हैं। वरना घी कम डालने से वो जाली वाला पोर्शन नहीं बनेंगे, वो सॉफ्ट सॉफ्ट जो Mysore pak बनते हैं वैसा बनेंगे। तो ये देखिए इसे थोड़ा सा फैलाने की कोशिश कर दीजिए, ऊपर से इस तरह से थोड़ा सा इवन कर लेंगे और फिर डेकोरेशन के लिए इसके ऊपर डाल देंगे पिस्ता और काजू का पाउडर। आप चाहो तो कटे हुए पिस्ता काजू भी डाल सकते हो, कोई दूसरा ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो, या फिर इसे ऐसे ही छोड़ सकते हो। ऐसे भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इस तरह से फैला देंगे और इसे थोड़ा सा हल्का सा दबा देंगे ताकि ऊपर का जो काजू और पिस्ते का पाउडर है वो इसमें स्टिक हो जाए, बस उसके लिए। पर बहुत ज़्यादा दबाना नहीं है, नहीं तो ये एकदम हार्ड बन जाएंगे। तो हल्का हल्का इसको फैला देंगे और फिर इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। जब तक कि नहीं ये अपने आप रूम टेम्परेचर टेम्परेचर में ठंडा होते हैं तब तक इसको हिलाएंगे भी नहीं। और एक बार ये ठंडा हो जाए तो फिर इसे डिमोल्ड कर लेंगे। जैसे कि अभी ये ठंडा हो गए हैं, इसमें कम से कम दो से तीन घंटे लगते हैं, तो ये ठंडा हो गए हैं तो अभी इसे डिमोल्ड कर लेंगे।
तो इस तरह से इसको उल्टा कर देंगे तो ये अपने आप ही निकल जाएंगे, कुछ करने की ज़रूरत नहीं। और ये देखिए Mysore pak कितनी अच्छी तरह से बन के तैयार हो गए हैं। तो अभी इसे शेप में काट लेंगे। वैसे ये थोड़ा सा हार्ड होते हैं, अगर आप सॉफ्ट बनाओगे तो ये एकदम स्मूथली कट के तैयार हो जाते हैं, पर हार्ड जो बनेंगे उसे काटने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ा सा टूट भी सकते हैं, जैसे कि मेरे टूट रहे हैं, पर कोई बात नहीं, टेस्ट से हमारा मतलब है। और ये देखिए ये कितनी अच्छी तरीके से बन के तैयार हो गए हैं। ये बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं बनते हैं और एकदम सॉफ्ट भी नहीं है। ये देखिए कुकीज़ की तरह ये बने हैं। तो बहुत ही अच्छे से ये मिठाई बनके तैयार हो गई है। और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कोई भी सुझाव हो तो वो भी मुझे ज़रूर बताइए। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं।
आज की ये रेसिपी आपको पसंद आते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।